तो फ्रेंड्स, अक्सर हम जब वाइट वॉश कराते हैं तो वाइट वॉश कराने के बाद हमारा जो घर का कलर है वो चेंज हो जाता है, क्योंकि हम सोचते हैं कि हम कोई नया कलर ट्राई करें। और होता है ना कि जब हम नया कलर ट्राई करते हैं तो हम नए कर्टेन घर पे लेके आते हैं और जो पुराने कर्टेन हैं वो दोबारा Reuse में नहीं आते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दोस्तों कि कैसे आप अपने पुराने कर्टेन से बहुत ही अच्छी सुंदर बेडशीट बना सकते हैं और बहुत ही सिंपल तरीके से। तो यहाँ पे मेरे पे एक क्रीम कलर का कर्टेन है जिसे आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने कर्टेन को मेज़रमेंट करना है अपने बेड के ऊपर, कि आप ये देखेंगे कि जो आपके बेड के ऊपर आपका जो कर्टेन है वो पूरी तरीके से लंबाई में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, फिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और इसके साथ मेरे पास है ये एक ब्राउन कलर का सूट का कपड़ा जो थोड़ा सिल्क फैब्रिक में है। ये दो मीटर कुर्ते का कपड़ा है दोस्तों। तो मैंने सोचा इसका कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छे से रहेगा, तो मैं यहाँ से लगा के देख रही हूँ कि ये इस तरीके से आपको लगा के देखना है, एक बार सेट कर लें कि आपके बेड में ये साइज़ पूरी तरीके से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो देखिए इतना ये कपड़ा एक्स्ट्रा बच रहा है, तो इतना मैं इसे कट कर लेती हूँ। और जो कर्टेन है वो सात फीट का कर्टेन होता है, वो वाला मेरा कर्टेन का साइज़ है, तो सात फीट का ही हमारा बेड होता है, तो वो आराम से टक इन हो रहा था। बस ये देखिए अब मैंने ये काट लिया है। अब मैंने इसको दो मीटर कपड़े को लंबाई में कट करा है, ये हम साइड से ऐड करेंगे। अब देखिए ये है तो है सिल्क का फैब्रिक। अब सिल्क का फैब्रिक अगर हम बिस्तर में बिछाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा खिसकेगा। तो ये मेरे पे एक पुरानी क्विल्ट का कवर है जिसको अब हम यूज़ नहीं करते हैं। तो ये देखिए ये बिल्कुल भी ट्रांसपेरेंट नहीं लग रहा है, तो मैंने सोचा अब ये हम इसमें ही लगाएंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें लाइनिंग लगा दूंगी इस तरीके से, इसको अच्छे से बिछा के जितना ये कपड़ा है साइड का सिर्फ सिल्क वाले कपड़े में उतना मैं ये लाइनिंग कट कर लूँगी, क्योंकि कर्टन वाला कपड़ा काफ़ी मोटा है तो उसमें हमें लाइनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप अपने कपड़े के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। तो इन दोनों को मैं अब अच्छे से सिल लूँगी, ये लाइनिंग इसके साथ अटैच कर लूँगी। लाइनिंग आपको सिंपल से अटैच करनी है कि बस ये ध्यान रखना है कि उसमें कोई भी सलवटें बीच में ना आए। तो हम दोनों लाइनिंग वाले जो कपड़े हैं ब्राउन कलर के, इनमें हम लाइनिंग अटैच कर लेंगे। तो देखिए अब हमारी लाइनिंग भी अटैच हो चुकी है। ये देखिए ये मैंने दोनों में लाइनिंग अटैच कर ली है और एक बार मैं इसमें हल्का सा प्रेस कर लूँगी, तो प्रेस करके ये अच्छे से सेट हो जाएंगे। तो एक बार मैं बिछा के दोबारा चेक कर लेती हूँ कि ये साइज़ परफेक्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ये देखिए साइज़ परफेक्ट आ रहा है। अब हमें क्या करना है, बिछा के जो ये बीच में हमने कर्टन को बीच में बिछाया था, तो बीच में अब हमें इसे साइड से सिलना है। ये देखिए बट इसमें क्या हो रहा है कि कर्टन मेरा इतना बड़ा आ रहा है, तो इतना बड़ा जो कर्टन मेरा बच रहा है इसको मैं यहाँ से इतना कट कर लूँगी। ये मेरा किसी और काम में आ जाएगा। तो इतना एक्स्ट्रा कर्टन है, तो इसको अब हम कर्टन को पहले एक्स्ट्रा कट कर लेंगे।
ये देखिए, इतना ये साइड से आप चेक कर लीजिए कि अंदर टक इन हो रहा है कि नहीं हो रहा है आपके गद्दे के नीचे। तो हल्का सा पहले मैं कट मार लूँगी और मैं इस कर्टन को कट कर लूँगी, पूरे कर्टन को। कर्टन को कट करने के बाद अब हमें क्या करना है, इसे दोनों तरफ से हमें सिलाई कर लेनी है। मतलब जो क्रीम वाला पार्ट हमें बीच में रखना है और ब्राउन वाले पार्ट को हमें किनारे से सिंपल सिल लेना है। तो यहाँ पे हमारी बेडशीट बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब बिछा के हम इसमें लास्ट में आपको दिखाएंगे। अब बनाते हैं इनके कुशन कवर। तो यहाँ पे मैं दो टाइप की कुशन बनाऊंगी। तो पहला कुशन ये है मेरे पास, तो इसका मेज़रमेंट लेने के लिए हमें इसका कवर चाहिए पहले तो। और मैं यहाँ पे दो टाइप्स के बनाऊंगी, मतलब दो शेड के मैं एक कुशन कवर बनाऊंगी। ये जो हमने पीस कट करा था ना एक ये, तो ये इस कुशन का कुशन कवर है। अब हमें क्या करना है, जो ये क्रीम वाला साइड है ये वाला ले लेना है इससे, और आधे हिस्से को हमें ये ब्राउन वाला ले लेना है इस तरीके से। अब ये देखिए ये हो चुका है। इस तरीके से आपको इसमें बीच में सिलाई दे देनी है। बट आप ये ध्यान रखिए कि इसकी जो लंबाई चौड़ाई है आपके कुशन कवर से एकदम फिट बैठे। तो ये देखिए अब मैं जितना एक्स्ट्रा इसमें कपड़ा है उसको कट कर लूँगी। तो जब ये कट हो जाएगा तो देखिए इतना हिस्सा मैंने कट कर लिया है, इतना ही हिस्सा अब हम ब्राउन वाले को भी कट कर लेंगे। और यहाँ पे दोस्तों मैं जो ब्राउन वाले हिस्से हैं ये मैंने दो कुशन कवर बनाने के लिए रेडी कर लिए हैं और दोनों में मैंने लाइन लगा ली है ब्राउन वाले हिस्से में। अब हमें क्या करना है, जो क्रीम कलर वाला हिस्सा है उसमें तो मुझे लाइनिंग नहीं लगानी है। अब इसको मैं इसके साथ अटैच करूँगी इस तरीके से। देखिए इस तरीके से हमें इसे अटैच करना है और बीच में एक सिंपल सिलाई रख लेनी है। तो सिंपल सिलाई अब हमने रख ली है। ये देखिए बिल्कुल ये बन गया है हमारा ऊपर का फ्रंट साइज़। अब मुझे इसका बैक बनाना है। अब बैक कैसे बनाएंगे हम, बहुत ही सिंपल आसान है। तो एक मैं आपको बना के दिखा दूंगी। आपको इस तरीके से उल्टा करना है और यहाँ पे मैंने लिया है दूसरे कलर का एक ब्राउन कलर का कपड़ा, ये कर्टन का ही कपड़ा है। इसको मैं डबल फोल्ड कर रही हूँ इसलिए कि ये दोनों कुशन कवर के काम आ जाए। इतना ही साइज़ जितना आपने अभी कवर काटा था ना उतना ही, बस आपको उससे कम से कम दो इंची बड़ा छोड़ना है। तो इसको भी हम यहाँ से कट कर लेंगे। तो देखिए ये कट तो हो चुका है। अब आपको इसको सिलना कैसे है कि इसके अंदर आपका जो कुशन है वो अच्छे से फिट हो जाए। पहले रखिए, देखिए मैंने दो कपड़े कट करे हैं दो कुशन कवर के लिए। तो पहले आपको क्या करना है, इसको इस तरीके से रखना है, बट जो फ्रंट साइज़ है आपको उसको अंदर की तरफ फोल्ड करना है।
ये मैंने अभी यहाँ पे गलत रखा है, बट मैं आपको बता रही हूँ, दोनों जो फ्रंट साइज़ है उसको अंदर की तरफ रखना है। और ये देखिए इस तरीके से आपको एक साइज़ बड़ा और एक साइज़ छोटा कट करना है। मतलब जो पीछे का पल्ला है उसको आपको एक बड़ा और एक छोटा कट करना है। ये देखिए दो हिस्से बन के रेडी हो चुके हैं। अब हमने इसे उल्टा करा है। अब इस तरीके से ये वाले को उल्टा पार्ट रखना है, सीधा पार्ट आपको अंदर की तरफ रखना है। और ये बस सिंपल आपको ऐसे रखना है और चारों तरफ आपको इसमें सिलाई दे देनी है। तो देखिए मैंने चारों तरफ सिलाई कर ली है। अब इसको हम सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद ये देखिए हमारा कुशन कवर बनके भी बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसको अच्छे से आप किसी पेंसिल की हेल्प से इसके जो साइड के एजेस होते हैं उनको शार्प कर सकते हो। अब इसी तरीके से हमें दूसरा वाला कवर भी बना देना है। बहुत सिंपल है, बस इसको मैं डार्क ब्राउन कलर का बनाऊंगी। सेम पैटर्न हमें यहाँ पे यूज़ करना है। इसमें हम, मैं यहाँ पे इसमें लाइनिंग नहीं लगाऊंगी, सीधा इसका बैक यूज़ करूँगी। एक पल्ला छोटा और एक पल्ला बड़ा आपको जैसे मैंने बताया है। और इस तरीके से लगाने के बाद इसमें भी हम चारों तरफ से इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए चारों तरफ से सिलाई लगा ली है। ये वाले कुशन कवर भी हमारे बनके रेडी है। इसी तरीके से आप पिलो कवर भी बना सकते हैं। बहुत सिंपल है ना। अब ये देखिए पेंसिल आपको लेनी है और ये जो साइड्स में ये काफ़ी ज़्यादा वो हो जाते हैं ना, सिलाई से अंदर की तरफ दब जाते हैं, तो पेंसिल की हेल्प से आप इन्हें शार्प कर सकते हो। सारी चीज़ें हमारी बन चुकी है। अब हम लगाते हैं बेडशीट को। तो बेडशीट में सबसे अच्छा फ़ायदा ये है इसका कि ये फिसलेगी बिल्कुल नहीं, क्योंकि इसमें हमने नीचे कॉटन का फैब्रिक लगाया है। पहले हम साइड से अच्छे से टक इन कर लेंगे। ये देखिए कितनी सुंदर ये बेडशीट लग रही है, लग भी नहीं रही है। बेड के साथ भी इसका कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छे से जा रहा है और बिल्कुल भी नहीं लग रही है कि हमने इसे कर्टन से बनाया है। आप इस तरीके से पुराने कर्टन को Reuse कर सकते हो दोस्तों। तो टक इन करने के बाद अब हम इसमें लगाएंगे कुशन। तो एक बार हम इसे डाल लेते हैं कि ये अच्छे से फिट बैठा है कि नहीं बैठा है। साइज़ एक बार थोड़ा सा आप लूज़ रखिए, फिर टाइट तो आसानी से हो जाएगा, बट टाइट होगा तो वो अदरवाइज़ नहीं जाता है। तो देखिए एकदम फिट हमारा बैठा है और कितना सुंदर हमारा कुशन कवर बना है। तो अब हम यहाँ पे छोटे वाले कुशन कवर भी लगा लेते हैं। अगर आप अपने हाथ से कोई भी चीज़ बनाते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है। तो ये बेडशीट इतनी सुंदर मुझे लग रही थी कि लग भी नहीं रहा था मैंने इसे घर में बनाया है। तो ये देखिए मैंने छोटे कुशन कवर बनाए हैं। इस तरीके से आप पिलो कवर बना सकते हैं। अपने पुराने पर्दों को Reuse करिए। I hope दोस्तों आज का ये आइडिया आपको मेरा पसंद आया होगा। तो मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा।